नमस्कार और वेलकम यूआल मैं हूँ धननजय लगबग 8 या 9 ओगस्ट के आज पास ओनलाइन या ओफलाइन तकरीपन सभी मेडिया आउटलेट्स में ब्रॉटकास्ट बिल 2024 के बारे में चर्चा होना शुरू हो जाता है जिसमें कुछ ऐसे पॉइंट्स को दिये गए थे हैं जिसको पढ़ने के बाद ऐसा लग रहा था कि सरकार आवास को दबाना चाहती है या खास करके सरकार उन लोगों को टार्गेट कर रहे हैं जिनके विचार सरकार के साथ नहीं मिलते हैं जैसे ही ब्राटकास्ट बिल 2024 के कुछ पॉइंट्स पब्लिक डोमेन में आता है वैसे ही लोग बढ़ जडगर सरकार के क्रिटिसिजम भी करना शुरू कर देते हैं यहां पर मैं एक सवाल पूछना चाहूंगा आप लोगों से तब भी सरकार ब्राटकास्ट बिल 2024 को वापस करते हैं आप अपने विचार कॉमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं जिनको ब्राटकास्ट सर्विसेज बिल के बारे में कुछ भी नहीं पता है वो broadcast services बिलको कुछ इस तरीके से समझ ले जैसे की समय के साथ हर चीज़ में बदलाव होता है चाहे वो communication हो गया या transportation हो गया भारत में जब से internet सस्ता हुआ है और wifi का trend बढ़ा है तब से लोग बढ़ चड़कर social media platforms का इस्तिमाल करना शुरू कर दिये हैं और यहां पे लोग अपने अपने हिसाब से content बना के उसको produce करते हैं या उसको upload करते हैं इसी में चाहे बात कर ले हम YouTube का, Instagram का या social media platform X का या तकरीबन सभी तरीके का इसी के साथ जो भारत के आम जनता है उनको अपने विचार को फैलाने का या रखने का एक बहुत या अच्छा जरिया मिल गया जहां पे कोई भी लोग डेली में बैठे बैठे अपनी आवास को या अपने विचार को USA, UAE या तकरीबन दुनिया के सभी हिस्सों तक वो पहुँचा सकते हैं इसी बीच क्योंकि भारत एक democratic structure को follow करता है तो chances यहां पे काफी high है कि कुछ ऐसे भी लोग रहेंगे जिनके विचार सरकार के साथ नहीं मिलते हों और ये भी हो सकता है कि वो बहुत ही systematic तरीके से सरकार के जो policies है उसको वो criticize करें तो इसी में क्या है कि सरकार चाहे भारत के हो या दुनिया के किसी भी देश के वो कभी भी criticism को accept नहीं करना चाहते हैं तो इसी बीच जो market expert से उनका ये मानना था कि broadcast services bill 2024 खास करके उन लोगों को target करने का एक attempt था जिनके विचार सरकार से नहीं मिलते थे या नहीं मिलते हैं broadcast services bill को कुछ limited लोगों के साथ या industry के जो stakeholders हैं उनके साथ share किया जाता है और बहुत ही confidential तरीके से share किया जाता है और साथ में उनको ये भी कहा जाता है कि इस bill के copy को आप किसी और के साथ share नहीं करेंगे और इस bill को share करने के बाद उनसे उनके विचार या उनसे उनके feedback लिये जाते हैं अब जो सबसे इसमें disturbing element था broadcasting services bill 2024 में वो ये था कि वैसे कोई भी individual content creators जो अपने individual capacity में किसी भी तरीके से informative videos बनाते हैं या किसी भी तरीके से कोई भी policies को वो analyze करते हैं या current affairs videos बनाते हैं उनको भी इसमें include किया गया था और उनके लिए जो section रखा गया था या जो category define किया गया था वो था digital news broadcaster जहां पर ये एक compulsory था उनके लिए कि वो एक team का formation करेंगे जिस team में वैसे लोग रहेंगे जिनको society के बारे में अच्छी समझ है जब मैं society कह रहा हूँ तो इसमें तकरीबन सभी चीज इसमें आ जाते हैं और साथ में वैसे कोई भी content creators चाहे किसी भी social media platform का इस्तेमाल करते हों अगर उनके दिमाग में विचार आएगा कि उनको content बनाना है तो सबसे पहले उनको सरकार के साथ register करना होता और साथ में ये भी उनके लिए compulsory होता कि वो जो team का formation किये हैं उस team में कितने members हैं उनके बारे में भी details उनको share करना होता और किसी भी तरीके से कोई भी individual content creators किसी भी तरीके से का team नहीं बना पाता तो उनके उपर जो penalty था वो 50 लाग से लेके धाई करोड रुपय तक का penalty था तो ये penalty आप सुन कहीं आपको समझ में आएगा कि किस तरीके से सरकार आपको bulldoze करने का कोशिश कर रहे थे अब कोई भी एकर ऐसा content creator है जो अपने individual capacity में videos बनाता है for example जिसमें मैं खुद आता हूँ तो मैं एक team को form कैसे कर पाऊंगा यानि कि मेरे पास इतने पैसे कहां से आएंगे और जहां तक बात किया जाए social media platform का तो बीते कुछ सालों में ये भी लोगों का एक source of income बना है और जहां तक बात किया जाए government services या किसी भी तरीके से रोजगार का तो ये आपको और मुझे हर किसी को पता है कि government कितना serious है आपके हमारे रोजगार को लेके so ministry of information and broadcasting 2023 में भी broadcast bill को लेके आते हैं लेकिन जो 2024 का bill था उसमें और 2023 का जो bill था उसमें काफी difference रहता है अब दिमाग में सवाल ये आ सकता है कि जब 2023 में bill लाया गया था तो 2024 में क्यों लाया गया तो एक बात बता दू कि 2024 में चुना हुआ था और हमारे भी जो भी polity पढ़ते हैं उनको पता है कि अगर किसी भी तरीके से bill पार्लियमेंट में pending होता है और उसके बाद एकर चुना हो जाता है तो दुबारा से उस bill को present करना पड़ेगा लेकिन इसी बीच क्या होता है कि 2024 के लोग सभा चुनाओ के पहले कुछ ऐसे individual content creators थें जिन्होंने कुछ videos बनाये थें जो videos खास करके जो ruling government है उनको target किया गया था अब यहाँ पे मेरा कहने का ये मतलब नहीं है कि वो video का nature अच्छा था या खराब था या वो politically motivated था normally जब भी हम society की बाते करते हैं तो यहाँ पे जितनी लोग होते हैं उनके अपने अलग-अलग विचार होते हैं और सभी लोग सरकार की विचार से सहमत रहे ऐसा भी नहीं होता है तो जो market experts है उनका ये मानना था कि 2024 के जो bill है उसमें digital news broadcaster इसलिए ये category को add किया गया ताकि जो individual content creators रहे उनको इस दाइरे में लाया जाए और वो किसी भी तरीके से online platform का इस्तेमाल करते हैं अपने विचारों को रखने के लिए उनको भी सरकार के साथ अपने आपको register करना पड़ेगा तो कहने का मतलब है कि अगर सरकार के साथ आप register अपने आपको करते हैं तो कहीं न कहीं आप सरकार की गिरफ्त में आ जाते हैं लेकिन अगर वहीं पे साल 2023 का जो broadcast services bill है वहाँ पे इसके बारे में कहीं कोई जिक्र नहीं था एक बात बहुत ही साफ और इस पस्ट कर दूं कि online platform को regulate करना बहुत जरूरी है ताकि हमें ये पता रहे कि किसी भी तरीके से online platform का misuse ना हो या किसी भी तरीके से यहाँ पे misinformation को फैलने से रोका जाया और अगर कोई misinformation को फैलाता है तो उसके उपर बहुत strict action होना चाहिए लेकिन ये चीज़ थोड़ा पढ़के अपने आप में अजीब लग रहा था कि सरकार के साथ आपको register करना है आपको team बनाना है और किसी भी तरीके से अगर आप team नहीं बना पाते हैं तो जो penalty रहेगा वो करोडों में जाएगा जो सरकार का version था वो ये था कि सरकार ये fix करना चाहते हैं कि जो भी content बनाते हैं और upload करते हैं उनको किसी तरीके से accountability और responsibility fix होनी चाहिए तो जब सरकार ये चाहती है कि आप एक accountable और responsible रहें तब लोग सरकार से भी बहुत सारे सवाल पूछते हैं या पूछेंगे कि जो promises आप लोगों ने चुनाओ के पहले किये थे उस promises का क्या हुआ या खास करके आप अश्वनी वैशनब का अगर आप बात कर लेंगे तो बीते दो महीने में कितने train accidents हुए ये आपको हमें सभी को पता है तो जब हम accountability के बात करते हैं तो हमें ये भी ensure करना है कि accountability सिर्फ एक या दो लोगों की जिम्मेदारी नहीं बनती है बलकि जितने भी लोगों देश में रह रहे हैं सभी की जिम्मेदारी बनती है और जैसे ऐसे broadcast services बिल के बारे में लोगों को मालूम पड़ता है तकरीबन सभी तरब से criticism शुरू हो जाता है जिसके कारण क्या होता है कि सरकार को इस बिल को वापस लेना पड़ जाता है और वहीं पे अगर बात किया जाया तो तकरीबन सभी लोगों किसी ना किसी तरीके से उनके पास सवाल था कि क्या सरकार किसी भी तरीके से जो criticism उनके उपर होता है उसको वो रोकना चाहते है भारत ही वैसा देश है जहां आपको समिधानिक अधिकार मिला है जहां पे आप अपनी बातों को organized तरीके से रख सकते हैं जहां तक बात किया जा भारत के बारे में या किसी भी देश के बारे में तो अगर वहां पे feedback का system सही नहीं रहेगा या किसी भी तरीके से आप लोगों को अपनी विचार रखने से रोकेंगे तो एक democratic structure और एक dictatorship structure में क्या ही फर्क रह जाता है और उसके बाद अगर बात किया जाए तो ministry of information and broadcasting जब इस bill को वापस ले लेते हैं तो reason नहीं बताया गया कि वो इस bill को वापस क्यों लिये और जिस तरीके से broadcasting services bill 2024 को कुछ selected market stakeholders के साथ share किया जाता है और वो भी बहुत ही secretive तरीके से तो वो भी बहुत सारे सवाल को raise कर रहा था तो more or less आप ये समझ लें कि कितनी बार अच्छा होता है कि सरकार के पास spoon बहुमत हो और कितनी बार अच्छा नहीं होता है I hope that you like the video अगर फिर भी मुझे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा मैं चाहूंगा कि आप मुझे email करके बताएं See you in the next video Have a wonderful day Thank you, take care, goodbye